जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपनी यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग हिंदी के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, जो कि आपके आगामी लगभग सभी भर्ती परीक्षाएँ जिसमें हिंदी से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन सभी एग्जाम्स के लिए सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। चलिए शुरू करेंगे इस वीडियो को। पहला क्वेश्चन इस वीडियो का, निम्नलिखित में से कौन सा विलोम शब्द सही सुमेलित नहीं है? बात करें कौन सा ऐसा विलोम शब्द है जो सही सुमेलित नहीं है, तो यहाँ पर ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। अंधकार का विलोम साधिकार, ये सही सुमेलित नहीं है, जबकि अभिसरण का अपसरण ये सही सुमेलित है। अधिकृत का अनधिकृत और आर्ष का अनार्ष, ये तीनों विलोम शब्द सही सुमेलित हैं। जो सही सुमेलित नहीं है वो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगर मगर करना का अर्थ है। अगर मगर करना इसका अर्थ होता है बहाने बनाना। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्न में से सकर्मक क्रिया की पहचान कीजिए। तो यहाँ पर ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, पढ़ना। पढ़ना एक सकर्मक क्रिया है, जबकि रोना, सोना और भौंकना ये तीनों अकर्मक क्रियाएं हैं। कर्म के आधार पर क्रिया दो प्रकार की होती है, सकर्मक और अकर्मक। अगला क्वेश्चन, सोहन मोहन को मारकर भाग गया, इस वाक्य में क्रिया है, तो यहाँ पर ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, पूर्वकालिक क्रिया। जब कर्ता कोई एक कार्य को समाप्त करके तत्काल दूसरा कार्य प्रारंभ करता है तो जो पहली क्रिया होती है वो पूर्वकालिक क्रिया होती है। जैसे यहाँ पर सोहन मोहन को मारकर भाग गया, इस वाक्य में पहली क्रिया क्या है, मारना, और दूसरी क्या क्रिया है, भाग जाना। इस प्रकार जो पहली क्रिया हो रही है उसके साथ कर अथवा करके लगा रहता है, इसकी पहचान की अगर बात कर लें तो, इसलिए यहाँ पर पूर्वकालिक क्रिया हो जाएगी। जिस क्रिया के दो कर्म होते हैं वह द्विकर्मक क्रिया होती है। बात करें प्रेरणार्थक क्रिया की, तो जब कर्ता कोई कार्य स्वयं न करके किसी अन्य से करवाए या करने की प्रेरणा दे, वहाँ प्रेरणार्थक क्रिया होती है। अगला क्वेश्चन, अथवा व्याकरण की दृष्टि से है। व्याकरण की दृष्टि से अथवा एक अव्यय शब्द है। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। अव्यय किसे कहते हैं? ऐसे शब्द जो लिंग, वचन, कारक, काल इत्यादि के कारण परिवर्तित नहीं होते हैं, उन्हें अव्यय कहा जाता है। उपसर्ग की अगर बात करें तो ऐसे शब्दांश जो शब्द के शुरू में जोड़े जाते हैं और उसके अर्थ में कुछ विशेषता या परिवर्तन लाते हैं तो उन्हें उपसर्ग कहते हैं। प्रत्यय की अगर बात करेंगे तो ऐसे शब्दांश जो शब्द के अंत में जोड़े जाते हैं और उसके अर्थ में कुछ विशेषता या परिवर्तन लाते हैं उन्हें प्रत्यय कहते हैं। अगला क्वेश्चन, मनोयोग का संधि विच्छेद होगा। मनोयोग के संधि विच्छेद की अगर बात करेंगे तो ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, मनः धन योग, इस प्रकार इसका संधि विच्छेद होगा। बात करेंगे इसमें संधि की तो इसमें विसर्ग संधि हो जाएगी। संधि कुल तीन प्रकार की होती है, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। अगला क्वेश्चन, वह बहुत अच्छा लड़का है, वाक्य में प्रयोग वह किस प्रकार का सर्वनाम है? सर्वनाम की अगर बात करेंगे तो सर्वनाम छह प्रकार के होते हैं। बात करेंगे वह की तो यह निश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा। वह और यह, इन दो शब्दों से किसी निश्चित व्यक्ति वस्तु का बोध होता है, इसलिए ये निश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन, मित्रता शब्द किस प्रकार की संज्ञा का उदाहरण है? बात करेंगे मित्रता की तो ये भाववाचक संज्ञा का उदाहरण है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। जिन शब्दों से किसी व्यक्ति वस्तु स्थान के गुण दोष दशा अवस्था इत्यादि का बोध हो वो भाववाचक संज्ञाएं होती हैं। बात करें व्यक्तिवाचक संज्ञा की तो जिन शब्दों से किसी निश्चित व्यक्ति वस्तु स्थान विशेष की बात की जाए तो वो व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आता है। जिन संज्ञा शब्द से किसी व्यक्ति वस्तु स्थान की संपूर्ण जाति का बोध हो वो जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आएंगे। अगला क्वेश्चन, हिंदी वर्णमाला में स्पर्श व्यंजन वर्णों की संख्या कितनी है? बात करेंगे स्पर्श व्यंजन वर्णों की संख्या की तो कुल स्पर्श व्यंजन वर्णों की संख्या 25 है। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। का से लेकर मा तक ये पांच वर्ग के अंतर्गत 25 वर्ण आते हैं जो कि स्पर्श व्यंजन वर्ण के अंतर्गत आएंगे। कुल वर्णों की संख्या हिंदी वर्णमाला में बावन है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।